थाइलेंड में अब बस सौ सियामी मगरमच्छी बचे हैं, हाला कि करीब 12 लाख मगरमच्छ हजार से ज्यादा फार्मों में रखे गए हैं। थाइलेंड मगरमच्छ की खाल के सबसे बड़े उत्पादकों में से हैं। चूंकि ये प्रजाती खत्रे में है, इसलिए निर्यात पर कड़े प्रतिबंध लगाए गए। अब जंगलों में मगरमच्छों को बढ़ाने पर जोर दिया जा रहा है। लेकिन इन मगरमच्छों को इनके प्राकरतिक वातावरण में छोड़ना भी इन्हें पकड़ने जितना ही मुश्किल है। मगरमच्छों की खाल के अलावा इनके मांस की भी खूब मांग होती है, खासकर चीन में। लेकिन सीमा पार कारोबार में ढील के लिए अब थाइलैंड के फार्मों को साबित करना होगा कि वे मगरमच्छों को जंगलों में वापस ला सकते हैं।